नमस्कार, मैं राजमोहन, आप देख रहे हैं Bihari news. 31 जुलाई bihar corona update स्वास्थ्य विभाग ने जारी कर दिया है। जो आंकड़े जारी किए हैं और जो जानकारी दी है उसके अनुसार आज पिछले 24 घंटे में बिहार में नए संक्रमित जो मरीज मिले हैं उनकी संख्या है दो हज़ार नौ सौ छियासी। इन नए संक्रमित मरीजों की संख्या के साथ ही बिहार में अब कुल संक्रमित मरीजों की संख्या लगभग इक्यावन हजार के पास पहुंच चुकी है। अभी जो कुल संख्या है वो है पचास हजार नौ सौ सतासी। बिहार स्वास्थ्य विभाग ने जो आंकड़े जारी किए हैं उस आंकड़े को जारी करने में एक सुधार देखने को मिला है। पहले जो आंकड़े जारी किए जा रहे थे कल तक वो दो तारीखों में जारी किए जा रहे थे, एक दिन तो तीन तारीखों में भी आंकड़े को जारी किया गया था। लगातार सरकार पर और स्वास्थ्य विभाग पर सवाल उठ रहे थे कि आंकड़ों को दो या तीन तारीखों में क्यों जारी किया जा रहा है, पहले की तरह एक तारीख में ही क्यों नहीं जारी किया जा रहा है। स्वास्थ्य विभाग ने आज फिर से पुराने तरीके से आंकड़े को जारी किया है, यानी एक तारीख में ही आंकड़े को जारी किया गया है। दो तारीखों का जो आंकड़ा था उसे खत्म करके फिर से 24 घंटे का अपडेट दिया गया है। तो जो नए आंकड़े सामने आए हैं कोरोना मरीजों के, वो अड़तीसों जिलों से मिले हैं। इसमें कोई ऐसा जिला नहीं है जहां से ये मरीज नहीं मिले हैं। तो चलिए एक नज़र पहले उस पर डाल लेते हैं कि किस जिले से कितने नए मरीज पिछले 24 घंटे में मिले हैं। अररिया सड़सठ, अरवल सैंतीस, औरंगाबाद संतावन, बांका सैंतालीस, बेगूसराय इकहत्तर, भागलपुर तिरसठ, भोजपुर बेरासी, बक्सर अस्सी, दरभंगा संतावन, ईस्ट चंपारण छत्तीस, गया एक सौ छब्बीस, गोपालगंज अंठावन, जमुई पचास, जहानाबाद चौंतीस, कैमूर तीस, कटिहार उनसठ, खगड़िया अंठावन, किशनगंज इकसठ, लखीसराय अट्ठाईस, मधेपुरा पैंतालीस, मधुबनी एक सौ बाईस, मुंगेर छत्तीस, मुजफ्फरपुर एक सौ पच्चीस, नालंदा एक सौ छियालीस, नवादा तैंतालीस, पटना पाँच सौ पैंतीस, पूर्णिया तिहत्तर, रोहतास एक सौ छप्पन, सहरसा चौवन, समस्तीपुर उनचास, सारण पचासी, शेखपुरा चौंतीस, शिवहर चौदह, सिवान चौंसठ, सीतामढ़ी बयालीस, सुपौल अस्सी, वैशाली एक सौ तेईस, वेस्ट चंपारण उनसठ। इस तरह पिछले 24 घंटे में पूरे बिहार से दो हज़ार नौ सौ छियासी नए संक्रमित मरीज कोरोना के मिले हैं। स्वास्थ्य विभाग द्वारा जो आज आंकड़े जारी किए गए हैं और जिस तरीके से आंकड़े जारी किए गए हैं उससे काफी लोगों का कंफ्यूजन खत्म हो गया होगा। पहले ये लगातार कंफ्यूजन बना रहता था कि आंकड़े 24 घंटे हैं कि 48 घंटे के हैं। हालांकि हम उसको पिछले 24 घंटे में ही दिखाते थे, जैसा कि हम अपडेट देते आ रहे थे, लेकिन आज जो आंकड़े जारी किए गए हैं वो 24 घंटे के तौर पे दिखाए गए हैं, जो अच्छी है। प्रत्यय अमृत के प्रधान सचिव बनने के बाद कई चीजें स्वास्थ्य विभाग द्वारा सुधारी जा रही हैं और स्वास्थ्य व्यवस्था में भी कई सुधारें देखने को मिल रही हैं। प्रधान सचिव स्वास्थ्य विभाग के प्रत्यय अमृत लगातार हॉस्पिटल्स का दौरा कर रहे हैं। कई जिलों में, गया के भी जिलों में गए हैं, पटना के जिलों में तो वो लगातार कर ही रहे थे। इसके अलावा स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे भी लगातार दौरा कर रहे हैं हॉस्पिटल्स की। हालांकि अभी भी कई जगहों से यह लगातार खबरें चलकर आ रही है। एक जगह से यह भी खबर आ रही है, पटना सिटी के मरीज से एक खबर मिली है कि सरकारी अस्पताल में जो जांच किए गए हैं वो निगेटिव बताए गए हैं, लेकिन जो प्राइवेट हॉस्पिटल में जांच किए गए हैं वो पॉजिटिव बताए गए हैं। इसको लेकर हालांकि अभी सस्पेंस है, क्योंकि कागजात हमने उनसे मांगे थे दिखाने के लिए, अभी हमें वो मिले नहीं है, तो खबर अभी सस्पेंस बना हुआ है। जैसे ही हमको वो खबर मिलेगा वो हम आप तक पहुंचाने की कोशिश करेंगे कि कैसे सरकारी अस्पताल के कोरोना जांच में कोई व्यक्ति पॉजिटिव निगेटिव आता है और प्राइवेट हॉस्पिटल के जांच में वो पॉजिटिव आ जाता है। आखिर यह कैसे हो सकता है? ये इतना बड़ा आश्चर्यजनक काम बिहार में कैसे हो जा रहा है, इसको लेकर जानना जरूरी होगा। खैर, इस पर जैसे ही हमें और रिपोर्ट और आगे की जो भी जानकारियां मिलती हैं हम साझा करेंगे और सरकार तक भी इस बात को पहुंचाने का प्रयास करेंगे कि आखिर ऐसा कैसे हो सकता है, एक ही व्यक्ति की जांच अलग अलग जगहों पे अलग अलग कैसे आ सकती है। खैर, बिहार में आंकड़ा तो आप देख रहे हैं कि पचास हजार नौ सौ सतासी पर पहुंच चुका है। आज के संक्रमित मरीजों की संख्या दो हजार नौ सौ छियासी हो गई है। बिहार में आंकड़े जो है जांच के वो बढ़ गए हैं। कल जो रिपोर्ट आई थी उसके उसके आधार पर 20,800 से ज़्यादा जांच हुए थे, यानी 20,000 से ज़्यादा जांच जो मुख्यमंत्री चाहते थे कि हो वो अब होने लगा है। अब मुख्यमंत्री जी यह भी चाहते हैं कि जल्द से जल्द 25,000 का आंकड़ा पार करे। प्रधान सचिव प्रत्यय अमृत का भी कहना है कि बिहार में आंकड़ा 25,000 जांच का बिहार बहुत जल्द छू लेगा। उम्मीद है कि छू ले और जल्द से जल्द जांच कर जो संक्रमित मरीज हैं उनकी पहचान किया जाए, ताकि उनके जो कोरोना का चैन बन रहा है वो ब्रेक किया जाए। फिलहाल के लिए इतना ही। खबरों से बने रहने के लिए और बिहार से जुड़ी सभी खबरों से अपडेट रहने के लिए देखते रहिए Bihari news. धन्यवाद।